Hello everyone, welcome to online my biggest classes. दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ भारत की जनजातियों से कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। क्वेश्चन नंबर वन, पनियान तथा इरूला जनजातियाँ किस राज्य में निवास करती हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, केरल राज्य में निवास करती हैं। क्वेश्चन नंबर सेकेंड, दफला तथा सिंगपो जनजातियाँ किस प्रदेश में पाई जाती हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अरुणाचल प्रदेश में पाई जाती हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड, लेपचा तथा भूटिया जनजातियां का निवास क्षेत्र कहाँ है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सिक्किम में है। क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित केंद्र शासित प्रदेशों में से ओजो जनजाति के लोग किसमें रहते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में रहते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव, आदिवासी समूह सहारिया का संबंध किस राज्य से है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, राजस्थान राज्य से है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित में कौन सी एक राजस्थान की जनजाति नहीं है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, डोगरी जनजाति नहीं है। क्वेश्चन नंबर सेवन, मुंडा जनजाति कहाँ निवास करती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, झारखंड में निवास करती है। क्वेश्चन नंबर एट, भील जनजाति मुख्य रूप से निवास करती है। इसके चार ऑप्शन हैं, option A Rajasthan, option B Gujarat, option C Madhya Pradesh, option D तीनों के सीमावर्ती क्षेत्रों में। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, तीनों के सीमावर्ती क्षेत्रों में निवास करती है। क्वेश्चन नंबर नाइन, कुकी जनजाति के लोग रहते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मणिपुर में रहते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन, गारो खासी तथा जयंतियाँ जनजातियाँ किस राज्य में निवास करती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, मेघालय राज्य में निवास करती है। क्वेश्चन नंबर इलेवन, आओ जनजाति संबंधित है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, असम से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, गोंड जनजाति का निवास क्षेत्र है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Andhra Pradesh. Question number thirteen, निम्नलिखित में से किस राज्य में मुख्यतः कुकी जनजाति मुख्यतः निवास करती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मणिपुर में मुख्यतः निवास करती है।
क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, भारत की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, गोंड जनजाति सबसे बड़ी है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, निम्नलिखित में से कौन जनजाति मौसमी प्रवास से संबंधित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Bhotia. Question number sixteen, Chenchu जनजाति किस प्रदेश के निवासी हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, आंध्र प्रदेश के निवासी हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, ओरांव जनजाति किस राज्य से संबंधित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, झारखंड राज्य से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर एटीन, टोडा जनजाति कहाँ पाई जाती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, नीलगिरी पहाड़ियों में पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, झारखंड राज्य की सबसे बड़ी जनजाति है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, संथाल जनजाति है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, गारो जनजाति है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, मेघालय की जनजाति है। Question number twenty one, Bodo निवासी हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, गारो पहाड़ी के निवासी हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, गद्दी लोक निवासी है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, हिमाचल प्रदेश की। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, निम्नलिखित स्थानों में से कहाँ शोम्पेन जनजाति पाई जाती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, निकोबार द्वीप समूह में पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, सहरिया जनजाति मुख्यतः निवास करती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, राजस्थान में मुख्यतः निवास करती है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, भील जनजाति कहाँ पाई जाती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, महाराष्ट्र में पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, भारत की निम्नलिखित जनजातियों में से कौन बहुपतित्व की प्रथा मानती है? इसके चार ऑप्शंस हैं। नंबर एक गोंड, नंबर दो नागा, नंबर तीन जौनसारी, नंबर चार टोडा। इसके चार ऑप्शन दिए गए हैं। चार ऑप्शन में से इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, तीन और चार। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, भारत की सर्वाधिक बड़ी जनजाति है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, गोंड जनजाति सबसे बड़ी है।
Question number twenty eight, Birhor का शाब्दिक अर्थ है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जंगल का आदमी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, Dhumkuria किस जनजाति की सामाजिक संस्था है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, Oraon. Question number thirty, निम्नलिखित राज्यों में से किसमें अधिसूचित जनजाति नहीं पाई जाती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, हरियाणा में अनुसूचित जनजाति नहीं पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, निम्नलिखित जनजातियों में से कौन सी केरल में पाई जाती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, Chenchu. Question number thirty two, निम्नलिखित में से किस राज्य में जनजातीय समुदाय की पहचान नहीं की गई है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, हरियाणा में नहीं की गई है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, थारू जनजातियां पाई जाती हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, तराई प्रदेश में पाई जाती हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, निम्नलिखित में से कौन सा जनजाति समूह मणिपुर में पाया जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कुकी में पाया जाता है। Question number thirty five, Ahom जनजाति भारत के किस राज्य से संबंधित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, असम से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, नाच गाकर अपनी जीविका कमाने वाली दक्षिणी राजस्थान की जनजाति कौन सी है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, गरासिया है। Question number thirty seven, Bhil जनजाति भारत में सर्वाधिक पाई जाती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मध्य प्रदेश में सर्वाधिक पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति नीलगिर पहाड़ियों से संबंधित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Badaga. Question number thirty nine, Uttar Pradesh की सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति निम्न में से कौन सी है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, थारू जनजाति है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड से संबंधित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Tharu.
Question number forty one, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। सूची फर्स्ट में जनजाति दिया है, सूची सेकंड में प्रदेश दिया है। जनजाति को प्रदेश से मैच करना है। Option number A Bhil, Bhil को मैच करना है मालवा से। Option number B Tharu, Tharu को मैच करना है तराई से। Option number C Gond, Gond को मैच करना है बस्तर से। Option number D Toda, Toda को मैच करना है नीलगिरि से। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A. Question number forty two, अधोलिखित में से कौन सा जोड़ा सही है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A Tharu Uttarakhand. Question number forty three, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। सूची फर्स्ट में जनजाति दिया है, सूची सेकंड में क्षेत्र दिया है। जनजाति को क्षेत्र से मिलाना है। Option number A Birhor, Birhor को मैच करना है झारखंड से। Option number B Bhutia, Bhutia को मैच करना है सिक्किम से। Option number C Toda, Toda को मैच करना है तमिलनाडु से। Option number D Sentinelese, Sentinelese को मैच करना है अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह से। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A. Question number forty four, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। सूची फर्स्ट जनजाति, सूची सेकंड क्षेत्र। जनजाति को जनजाति को क्षेत्र से मिलाना है। Option number A Toda, Toda को मैच करना है तमिलनाडु से। Option number B Lepcha, Lepcha को मैच करना है सिक्किम से। Option number C Birhor, Birhor को मैच करना है झारखंड से। Option number D Garo, Garo को मैच करना है मेघालय से। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B.
क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से उसके सही उत्तर चुनिए। सूची फर्स्ट में जनजाति दिया, सूची सेकंड में क्षेत्र, जनजाति को क्षेत्र से मिलाना है। ऑप्शन नंबर ए गद्दिस, गद्दिस को मैच करना है हिमाचल प्रदेश से। ऑप्शन नंबर बी टोडा, टोडा को मैच करना है तमिलनाडु से। Option number C Khasi, Khasi को मैच करना है मेघालय से। Option number D Naga, Naga को मैच करना है मणिपुर से। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D. Question number forty six, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मैच करना है। सूची फर्स्ट में जनजातियां दिया है, सूची सेकंड में राज्य दिया है, जनजातियों को राज्य से मिलाना है। ऑप्शन नंबर ए ओरांव, ओरांव को मैच करना है झारखंड से। Option number B Khond, Khond को मैच करना है ओडिशा से। Option number C Chenchu, Chenchu को मैच करना है केरल से। Option number D Todia, Todia को मैच करना है गुजरात से। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A. Question number forty seven, Nyishi जनजाति मुख्यतः कहाँ पाई जाती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अरुणाचल प्रदेश में पाई जाती है। दोस्तों आज की क्लास में बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। Thank you so much, have a nice day.